हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूं उमर, आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूं aloo parval ki ekdam sookhi masaledaar परफेक्ट सब्ज़ी। इस aloo parval ki sookhi sabji को आप tiffin में भी लेके जा सकते हैं। ये tiffin के लिए भी एक परफेक्ट सब्ज़ी है। आप इसे पूड़ी, पराठे या फिर दाल चावल के साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने परवल ले लिए हैं 250 ग्राम, जिसको मैंने छील के अच्छे से वॉश कर लिया है। इसे कैसे छीलना है ये मैं आपको बता देती हूँ। इस तरह से इसका रगड़ रगड़ के हमें छिलका उतारना है। खीरे की तरह इसको छीलना नहीं है, इस तरह से नाइफ से इसको रगड़ लेना है। बस इस तरह से रगड़ के सारा छिलका उतार लेंगे। जब इसका छिलका अच्छे से उतर जाएगा तो पहले हमें इनको वॉश करना है। वॉश करने के बाद फिर हम इसको इस तरह से एक परवल को चार पीसेस में कट कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से एक परवल के चार टुकड़े करने हैं। तो इसी तरह से हम सारे परवल को जो मैंने वॉश करके रखा है इन्हें हम टुकड़ों में कट कर लेंगे। साथ ही मैंने यहाँ पे आलू ले लिए हैं। यहाँ पे मैंने तीन आलू लिए हैं जिनको इस तरह से लंबा लंबा और पतला कट कर लिया है। आप आलू कम या ज़्यादा अपनी पसंद से कर सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पे दो प्याज लिए हैं जिनको इस तरह से मैंने लंबा लंबा पीसेस में कट कर लिया है। परवल लेते समय आपको ध्यान रखना है कि आपको हरे हरे परवल लेने हैं और जो थोड़े टाइट होते हैं ना वो लेने हैं आपको परवल। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई को मैंने हाई फ्लेम पे गर्म होने के लिए रख दिया है। जब कढ़ाई गर्म हो जाएगी तो हम इसमें दो से तीन बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। मैं यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। पहले हम सरसों के तेल को अच्छा धुआंधार गर्म करेंगे। जब तेल अच्छा धुआंधार गर्म हो जाएगा तब हम गैस की फ्लेम को थोड़ी देर के लिए ऑफ़ कर देंगे और तेल के टेम्परेचर को हल्का सा ठंडा हो जाने देंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा और मैंने यहाँ पे दो तीन सूखी लाल मिर्चें ली हैं, इसको हाथ से इस तरह से तोड़ के हम डाल देंगे। अब गैस की फ्लेम को हम ऑन कर लेंगे और ये जो परवल हमने काट के रखे थे ये इसमें डाल देंगे। फ्लेम को हमें हाई रखना है। हाई टू मीडियम फ्लेम पे हमें इसको तीन से चार मिनट तक फ्राई कर लेना है। जब तक कि परवल अच्छे से फ्राई नहीं हो जाते हैं, अच्छे से मतलब कि हल्के फ्राई नहीं हो जाते हैं। जैसे जैसे परवल फ्राई होंगे ना, इसके ऊपर एक ब्राउन कलर की लेयर आने लग जाएगी और ये थोड़े से सॉफ्ट भी दिखने लग जाएँगे। तो बस दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पे हमें इसे लगातार चलाते हुए फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट हो गए हैं, मैंने इसको लगातार हाई फ्लेम पे फ्राई किया है और आप देख सकते हैं परवल का कलर हल्का हल्का चेंज हो गया है। हल्की हल्की सी ब्राउन लेयर इसके आने लग गई है और ये हल्के से सॉफ्ट भी नज़र आ रहे हैं। ये देखिए, कुछ इस तरह से आपको परवल दो से तीन मिनट के बाद दिखाई देंगे। तो जब परवल इस तरह से फ्राई हो जाएँगे तब हम इसमें ऐड कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। मैंने यहाँ पे चार पाँच कलियाँ लहसुन और एक ही अदरक के टुकड़े को कद्दूकस करके लिया है। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है। अब फिर से हमें इसे दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। फ्लेम को हम मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पे दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे जब तक कि अदरक और लहसुन का कच्चापन नहीं निकल जाता है।
तो यहाँ पे दो मिनट हमने इसको फ्राई कर लिया है अदरक लहसुन के पेस्ट और हल्दी को। अब हमने ये जो आलू और प्याज काट के रखे थे ना, ये दोनों एक साथ डाल देंगे। अब आलू और प्याज डाल के भी हमें दो से तीन मिनट तक इसको फ्राई करना है। फ्लेम को हम मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पे लगातार चलाते हुए हमें इसको फ्राई कर लेना है, जब तक कि आलू अच्छे से इसके ऊपर हल्की हल्की सी ब्राउन लेयर नहीं आ जाती है। दो से तीन मिनट में ही आप देखेंगे कि प्याज हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं अब आलू के ऊपर भी हल्की हल्की सी एक लेयर आनी शुरू हो गई है। तो इसी तरह से दो से तीन मिनट लगातार चलाते हुए हमें आलू और प्याज को फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे तीन से चार मिनट हो गए हैं। देखिए आप देख सकते हैं प्याज हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं और बस आलू पे भी हल्की हल्की सी लेयर आ गई है। अब हम इसको ढक देंगे और ढक के लो फ्लेम पे हमें इसको पाँच मिनट तक के लिए पका लेना है। फ्लेम को लो ही रखेंगे और बीच में हम इसे एक आध बार चला भी लेंगे। तो दो तीन मिनट हो गए हैं, इसको बीच में एक बार चला लेते हैं। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से ढकने से क्या होगा कि आलू ना जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँगे, क्योंकि आलू को गलने में थोड़ा टाइम लगता है। तो ढक के इस तरह से पकाएँगे ना तो आलू जल्दी गल जाएँगे। तो बस इसी तरह से बीच में एक बार चला लेंगे और इसको फिर से ढक देंगे। तो यहाँ पे टोटल पाँच मिनट हो गए हैं इसे ढक के पकाते हुए। अब इसको हटा देंगे ढक्कन को और इस सब्जी को एक बार अच्छे से मिला लेंगे। अभी हम फ्लेम को लो ही रखेंगे और पाँच मिनट में ही देखिए कितने अच्छे से सब्जी का कलर हमारा चेंज हो गया है। प्याज भी अच्छे से फ्राई हो गए हैं और आलू ना हल्के हल्के से इसके ऊपर ब्राउन कोटिंग आ गई है, मतलब फ्राई हो गए हैं आलू अच्छे से। तो अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले मिला देंगे। तो मैं यहाँ डेढ़ चम्मच धनिया जीरा का पाउडर मिला रही हूँ, एक चम्मच मैं यहाँ लाल मिर्च मिला रही हूँ, ये तीखी वाली लाल मिर्च है। नमक मिला देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और आधा चम्मच गरम मसाला मिलाया है मैंने यहाँ पे। अब अच्छे से सारे मसालों को मिक्स करेंगे। फ्लेम को अभी यहाँ पे लो ही रखना है। लो फ्लेम पे हम मसालों के साथ फिर से इसे दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। जब आप इसको मसालों के साथ फ्राई करेंगे ना तो आपको लगेगा कि जैसे सब्जी बहुत ज़्यादा सूखी हो गई है और इसमें तेल कम पड़ गया है, लेकिन ऐसा नहीं है। लो फ्लेम पे जब आप इसको दो तीन मिनट तक इस तरह से लगातार चलाते हुए भूनेंगे तब तेल इसमें से हल्का हल्का ही रिलीज़ होना शुरू हो जाएगा। मतलब मसाले जैसे जैसे भुनेंगे तो इसमें से तेल अपने आप ही छोड़ देंगे मसाले। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट हो गए हैं मुझे इसे चलाते हुए और मसालों में से तेल भी अब थोड़ा-थोड़ा रिलीज़ होने लग गया है। आप देखेंगे कि कढ़ाई पे वापस हल्का-हल्का सा तेल दिखने लग गया है और आप देख सकते हैं सब्जी में हमारे आलू वगैरह सब कुछ बहुत अच्छे से गल गए हैं, मसाले भी अच्छे से भून गए हैं। तो ये हमारी aloo parval ki sookhi sabji बनके तैयार हो गई है। देख सकते हैं आप आलू अच्छे से गल गए हैं और परवल तो हरी सब्जी है, इसे गलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और कलर भी कितना अच्छा आ गया है हमारी सब्जी पे। फ्लेम को लो रखते हुए इसे एक मिनट के लिए हम इस तरह से और फ्राई कर देंगे लगातार चलाते हुए। ये देखिए कुछ इस तरह से। और आप देख सकते हैं सब्ज़ी हमारी बिल्कुल ड्राई बनी है, एकदम सूखी सूखी और मसालेदार सब्ज़ी है ये।
और बस जैसे ही मसाले भुन जाएंगे, गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और ये हमारी aloo parval ki ekdam sookhi masaledaar sabji बनके तैयार हो गई है। ये देखिए, मैं आपको पास से दिखाती हूँ ये कितनी सूखी सूखी बनी है। आप चाहें तो इसे बच्चों के tiffin में भी दे सकते हैं या फिर आप इसे अपने tiffin में भी ले जा सकते हैं, या फिर अगर आप सैटरडे संडे को बना रहे हैं तो इसे दाल चावल के साथ खाएं, ये बहुत ज़्यादा परफेक्ट लगती है। और पराठे हो या पूड़ी, किसी के भी साथ ये सूखी सब्ज़ी का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। तो आप भी एक बार इस aloo parval ki sookhi masaledaar sabji को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करने के बाद आपको रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। अगर ये सब्ज़ी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और इसी तरह की और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.